तो हेलो दोस्तों, gst के एक नए टॉपिक में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपको gst में टैक्स का ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं, यानी आप CGST से SGST में और SGST से IGST में टैक्स का ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं और इसके लिए आपको कौन सा रिटर्न भरना पड़ेगा, ये आपको आज बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले gst portal पर आ जाए और वहाँ आप, आपको लॉगिन कर लेना है आईडी और पासवर्ड के थ्रू। लॉगिन करने के बाद सबसे ऊपर में देख सकते हैं सर्विस का ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, उस पर आपको उस ऑप्शन वाले उस वाले ऑप्शन पे आपको जाना है। यहाँ देख सकते हैं कि मैंने G S T R three भी फाइल नहीं किया है क्योंकि मेरा अमाउंट शॉर्ट हो रहा था, तो मैं आज आपको अमाउंट ट्रांसफ़र करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले आप सर्विस वाले ऑप्शन पे जाए और वहाँ से आपको लेजर वाले ऑप्शन पे जाना है। लेजर में इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर उस वाले ऑप्शन पे आपको जाना है। इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर पे जाने के बाद आप देख सकते हैं आपके सामने G S T P M T zero nine transfer of amount within same G S T I number, यानी आप टैक्स का ट्रांसफ़र यहाँ से कर सकते हैं। तो आपको सेकंड वाले ऑप्शन पे देख रहे हैं, उस वाले ऑप्शन पे जाना है। अगर आपको आपका GST नंबर डिफरेंट है, यानी दो GST नंबर है, तो आपको थर्ड वाले ऑप्शन पे जाना है। अदरवाइज आपको आपका सेम GST पे ट्रांसफ़र करना है आपको अमाउंट, तो आपको सेकंड वाले ऑप्शन पे जाना है। उस पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं मेरा एक कैश लेजर बैलेंस दिख रहा होगा आपको, जिसमें सेंट्रल टैक्स पे है, स्टेट टैक्स पे अमाउंट दिख रहा है, टैक्स का अमाउंट। मेरा IGST पे कोई भी अमाउंट नहीं शो कर रहा है। तो मैं अभी आपको CGST से और SGST से IGST में अमाउंट कैसे ट्रांसफ़र करते हैं मैं आपको लाइव डेमो दिखाऊंगा, ठीक है। तो आपको स्लाइड करके थोड़ा नीचे आना है। आप देख सकते हैं मेरे दो ही लेजर में अमाउंट है, ठीक है दोस्तों। मैं आपको IGST में अमाउंट ट्रांसफ़र करके दिखाऊंगा। तो आपको स्लाइड करके नीचे आना है और आपको ऐड रिकॉर्ड वाले ऑप्शन दिख रहा होगा आपको। सबसे पहले अमाउंट ट्रांसफ़र फ्रॉम, तो अमाउंट ट्रांसफ़र फ्रॉम किस अमाउंट से ट्रांसफ़र करना है आपको, तो मेजर हेड में आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो मैं C G S T, C G S T से अमाउंट ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ, तो आपको मेजर हेड में CGST सेलेक्ट करना है। मैंने मेजर हेड से CGST सेलेक्ट कर लिया है। और माइनर हेड क्या लेना है आपको, टैक्स अमाउंट लेना है, ठीक है। माइनर हेड में टैक्स अमाउंट लेंगे, टैक्स लेंगे, सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद अब अवेलेबल अमाउंट, अवेलेबल में आपको अमाउंट शो कर रहा है ऊपर वाला, मेरे CGST में जितना बैलेंस है वहाँ शो कर रहा है, ठीक है। अब हमको अमाउंट ट्रांसफ़र करना है, तो ऊपर देख सकते हैं अमाउंट ट्रांसफ़र टू, तो आपको किस हेड में ट्रांसफ़र करना है, तो मेजर हेड आपको IGST लेना है और आपको किस वाले ऑप्शन पे टैक्स पे भेजना है, तो आपको टैक्स में आपको अमाउंट टाइप कर देना है, ठीक है। तो मैं टैक्स में अमाउंट ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ, तो मैंने पाँच सौ चौबीस रुपये टैक्स वाले अमाउंट पे ट्रांसफ़र करके सेव का ऑप्शन दिख रहा होगा नीचे, आपको सेव कर देना है, ठीक है।
यहाँ से यस कर ले। इस तरह मेरा अमाउंट एक सेव हो चुका है। अब मैं सेम प्रोसेस में SGST से अमाउंट ट्रांसफ़र करूँगा। तो सिर्फ सबसे पहले मेजर हेड लेना है SGST, माइनर हेड लेना है टैक्स सेलेक्ट करना है और मेरा अमाउंट अवेलेबल दिख रहा है आपको। अब अमाउंट ट्रांसफ़र टू यानी किस में आपको ट्रांसफ़र करना है, तो मेजर हेड लेंगे IGST। देख सकते हैं मेरा CGST में जो अमाउंट ऊपर शो कर रहा है वही अमाउंट शो कर रहा है नीचे, ठीक है। अब ट्रांसफ़र किस में करना है, IGST में करना है और किस अमाउंट पे करना है, टैक्स पे करना है। तो टैक्स में मैं पाँच सौ चौबीस रुपये टाइप कर देता हूँ। आप यहाँ से सेम प्रोसेस आपको अगर इंटरेस्ट में ट्रांसफ़र करना है, पेनल्टी में ट्रांसफ़र करना है, फ़ी में ट्रांसफ़र करना है, तो आप यहाँ से सेम प्रोसेस से कर सकते हैं, ठीक है। आप सेम प्रोसेस से इन सब हेड्स में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, इंटरेस्ट में, पेनल्टी में, फ़ी में। फिर से यहाँ से सेव कर देना है और यस कर देना है। तो इस तरह मैंने क्या किया, CGST से भी IGST में अमाउंट ट्रांसफ़र किया और SGST से भी IGST में अमाउंट ट्रांसफ़र किया है। अब आपको नीचे प्रोसीड टू फाइल दिख रहा है, ठीक है, तो आपको प्रोसीड टू फाइल में क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको सबसे पहले देख सकते हैं वेरिफिकेशन का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आई हेयर वाई पे आपको नीचे क्लिक करना। आप देख सकते हैं ऊपर मेरे कैश लेजर में अमाउंट ऐड हो चुका है, IGST में आपको टैक्स में अमाउंट दिख रहा होगा, ठीक है। तो मेरा आप देख सकते हैं, बट आपको एक वेरिफिकेशन पहले करना पड़ेगा। तो आपको आई हेयर वाई पे क्लिक करके file G S T P M T zero nine authorise person का नाम सेलेक्ट कर ले और file G S T P M T zero nine उस पर आपको क्लिक करना है। सेम जैसे आप GST को वेरीफाई करते हो वैसे ही करना है। फिर आपको यहाँ से यस करना है। यहाँ भी दो ऑप्शन आएंगे, DSC के थ्रू और EVC के थ्रू। EVC यानी OTP के थ्रू। तो मैं DSC के थ्रू आपको वेरीफाई करके दिखाता हूँ। तो DSC पे मैं क्लिक करता हूँ। अब प्रोसीड करना है आपको यहाँ से। मेरा DSC यहाँ रीड हो रहा है। अब उस पर ऑथराइज पर्सन पे सिलेक्ट करके साइन पे क्लिक कर देना है। साइन पे क्लिक करते ही आप देख सकते हैं फाइलिंग सक्सेसफुल है, यहाँ मेरा शो हो रहा है, यानी मेरा GST PMT 09 file हो चुका है। अब मेरा लेजर में, कैश लेजर में IGST में भी अमाउंट शो हो रहा होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से बैक आ जाना है। आप देख सकते हैं मेरा लेजर बैलेंस में, कैश लेजर में देख सकते हैं मेरा एक हज़ार अड़तालीस रुपये आपको दिख रहा होगा, IGST में शो कर रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह आप अपना अमाउंट ट्रांसफ़र कर सकते हो एक हेड से दूसरे हेड में। इस तरह की वीडियो मैं लाते रहता हूँ, तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं GST पे हर दिन एक नया टॉपिक आपको वीडियो बनाकर देता रहूँगा। थैंक यू, धन्यवाद।